हेलो काईज वाट्स अब बैक तो दी न्यू वीडियो तो इस आज की वीडियो में यह वली फोटो को मैं रीटच करूंगा पूरी फोटो को हम सबसे पहले तो बलर करेंगे उसके बाद थोड़ा रीटच करेंगे तो यह वली फोटो को मैं सिंपली कुछ इस तरीके से जाती है एक प्रोब्लम यह थी कि कुछ इस तरीके की फोटो जाती है कहीं से बलर होती ही नहीं है तो पूरी वीडियो में इसी प्रोब्लम को मैं सॉल्व करूंगा तो वीडियो लास्ट तक देखीगा वीडियो काफ जाद मज़ेदार होने वाली है और चैनल पे नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देने काफे सारे टुटोरियल और भी है इस चैनल पे वह चैक आउट कर लेना एंड चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सब से पहले जो मैं यूज कर रहा हूँ उसको नामे स्नैपसीड ऑप्लीकेशिन में सब से पहले हमें करना कि है तो सबसे वहले प्लीकेशन हमें चैनल यहां पर जाएंगे यहांप हैं जो पूरी फोटो है उसको हम कुछ इस तरीके से जो हमारो ज्यक्ट है hyहां से गाइब कर लेंगे तो कुछ गायब करने के बाद सिंप्ली इस चरीक चें इंटरफेस हारा आपके Sugnet तो अभी हमें करते हैं जिए यहां में बिलर पर जानाना है और जाय हमें जितना हमें भॉलर कर लेंगे तो सबसे पहले तो जो साइट से converter और है जो किarts कम कर देते हैं कसहें जोपार आपंपने जसाहां करके लगा लगा लेजी जहां क्रीब 55 ब्लर काफी सही लग रहे हैं and after and before देख सकते हूं ब्लर काफी अच्छे त्रीकिस हो गया है तो यहां सब हम फोटो को सेव कर लेते हैं अब ही मैं आगया हूं PSट एप्रीकेशन में कैसे डाववन करना इसका इसका यह डिंक आपको डिस्क्रिपिशन करना है और इसका लिंक यहां कर लेगए यहां से अब यह फोटो को साथ दिक्कत आ रही है वह एक ही चीज है कि थोड़ी ब्लैक फोटो हम इसमें थोड़ा कलर ग्रीडिंग है और इसे थोड़ा रीटच करेंगे तो सबसे बहुत है जो हमें कलेडिटी है से हमें अच्छे से बनाई रखना है उसके लिए हमें करना क्या होगा एस टूल पर जाने है इमेज साइज पर जाने है और यहां पर हाइव वोल्यूम सेट कर देना एक बार इसे नाइन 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 ने सी रैंडम ली आपको क्लिक करके कर द estás हो जाएगी जितने इस इसकी ह grassy होगी तो यहां से हमारी फोटो यहां से हमारा काम वगता हो जुक आव हम फोटो को सेड कर लेते हैं यहां से डन आप यह काम कोई भी एस्धे एक जजर सकते हैं बट मैं आपको सकताहल करना की byus टैस्ट से करना क्लार्टी बनी रहेगी एंड इसके वाद हमें करना के सिंपली स्नैपसीट एप्लिकेशन की मतलब से हम थोड़ा फोटो को जो डार्क डार का उसे हम थोड़ा लाइट करेंगे एंड थोड़ा कलर एफक्त देंगे तो सबसे बहुत हमारा फेस है जो उस पर लाइट कम थी इस थोड़ी सेचुरेशन एंड एंड को बढ़ा देंगे अब देखते हैं आपके साबने रिजल्ट आ रहा है थोड़ी शैड़ोज और हाइलाइट को बढ़ा कर देखते हो कितनी फोटो मारी डार्क डार्क थी तो थोड़ी लाइट लाइट हो चुकी है तो अभी हमें करना क अब थोड़ा हमाई फेस स्मूथ करना है तो सिंप्ली हमें पोट्रेट में जाना है यहां पर हमें थोड़ा जूम कर लेता हूं मैं आपको दिखा देता है एक बार सकीन स्मूथ आप जितना चाहे उतना स्मूथ कर सकते हैं आइस क्लार्टी को भी बढ़ा सकते हैं अपनी इसाब से रख सकते हो कम ज्यादा जितना आपको अच्छा लगे इसके बाद जो मारा फेस मूथ का काम भी ड़न हो चुक है अब हम फोटो को सिंप्ली यहां से सेव कर लेंगे अब हम आ चुके अपने लाइट रूम एप्लिकेशन में लाइट रूम एप्लिकेशन से में कर तो जैसा मैंने रख रहा है वो भी आप रख सकते हो वीडियो को चलो करके देख सकते हो इसके अपको टैक्स्च और क्लाइटिक बढ़ा देना है इसे को फोटो में थोड़ी टैक्शचर जो में सके बढ़ जाएंगे एड इसके बाद को शाथना इसके साथ-साथ मास्किं क बढ़ा देना है एंड इससे एजिस जो है वो शार्प होंगे ओनली फोटो कम शार्प होगी तो ये भी काफी अच्छी चीज़ है एंड इसके बाद आपको लाइट रूम में कुछ बेसिक से कलर इफेक्ट भी मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से यह वाला टूल है जो इसे आप अपने इसाब से फोटो को अड़ेस्ट करके कहीं भी लगा सकते हैं और इसके बाद एक और चीज़ मिल जाती हैं यहां पर हम अपनी शैडो मिट ट जुरूरत नहीं है थोड़ी ओवर हो जाएगी फोटो तो फोटो हमारी ओल्मस्ट फूलिट डन हो चुकी है और दिखते हो काफे दा अच्छा इफेक्ट आ चुकर लाइट रूम से भी और वीडियो कैसी लगी आपको लाइक करके बता देना कोमेंट करके बता देना चैनल पिन नहीं होगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलता हूं आपको नेक्स्ट वाली वडियो में तब तक के लिए बाइबाइब